हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों कैसे हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कौन-कौन अपनी ड्रीम बाइक लेना चाहता है वो भी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MT-15 के complete down payment and finance के बारे में कि क्या दोस्तों आपको ये बाइक लेनी चाहिए, और अगर आप ले रहे हैं तो भैया Down Payment Finance में अगर आप ले रहे हैं तो आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स की नीड पड़ेगी, कितना आपकी ईएमआई बनने वाली है, कितना आपको मंथली पे करना पड़ेगा, सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। यानी कि आज की जो वीडियो है दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं कि बाइक फाइनेंस कराने के लिए आपको कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स की नीड पड़ती है। दोस्तों बाइक फाइनेंस कराने के लिए सबसे पहले आपको आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। आधार कार्ड के बाद दोस्तों आपको पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। पैन कार्ड के बाद दोस्तों आपको बैंक पासबुक की फ़ोटोकॉपी लगेगी जिसमें आपकी सैलरी आती है। ध्यान रखिए फ़ोटोकॉपी वही लगेगी जिसमें सैलरी आती है। उसके बाद दोस्तों कुछ फोटोज़ एंड कुछ साइन के बाद आपकी जो बाइक आपको फाइनेंस करके दे दी जाएगी फिर, ठीक है। और ध्यान रखिए सिविल स्कोर अच्छा होना चाहिए। बात करें MT के प्राइस के बारे में, दोस्तों MT-15 latest ex showroom price आ रही है one lakh seventy two thousand, एक लाख बहत्तर हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये बाइक एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर ले इसके ऑन रोड प्राइस के बारे में तो आपको मैं क्लियर कर दूं, आप हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ एंड इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। दोस्तों MT-15 हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग two lakh ten thousand rupees, दो लाख दस हज़ार रुपये की ये बाइक हमारे यहाँ लगभग ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। अब आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जो डीपी अमाउंट लिया है, DP in the sense down payment amount जो कि हमें पहले देना है, तो हमारा Down Payment अमाउंट है दोस्तों सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़, साठ हज़ार रुपये हमारा Down Payment अमाउंट है। अब आपका बचा हुआ अमाउंट कितना है, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, एक लाख पचास हज़ार रुपये। अब दोस्तों इसमें हमें प्लस करना पड़ेगा प्रोसेसिंग फीस। ध्यान रखिए जब भी आप बाइक फाइनेंस करा रहे हैं तो बिना प्रोसेसिंग फीस के आप जो है बाइक फाइनेंस नहीं करा सकते, ठीक है। अब दोस्तों जो प्रोसेसिंग फीस है हमने रखा है दोस्तों यहाँ पे दस हज़ार रुपये, दस हज़ार के आसपास का प्रोसेसिंग फीस लग जाता है। तो दस हज़ार रुपये प्रोसेसिंग फीस हो गया। अब आपका टोटल अमाउंट कितना हो जाएगा, वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, एक लाख साठ हज़ार रुपये। अब निकालना पड़ेगा हमें इंटरेस्ट यानी कि ब्याज। देखिए जब भी हम बाइक फाइनेंस करा रहे हैं तो कोई भी फाइनेंसर कंपनी अगर हमें फाइनेंस करके दे रही है तो जाहिर सी बात है भाई वो फ्री में करके नहीं देगी, वो हमसे कमाएगी पैसे। अब पैसे कैसे कमाएगी, वो हमसे इंटरेस्ट लेगी यानी कि ब्याज। अब दोस्तों रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है डिपेंड करता है आपके सिविल स्कोर पे और आपके सैलरी स्लिप पे। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैंने जो रखा है वो रखा है दोस्तों लगभग दस परसेंट, ठीक है। वो डिपेंड करता है बहुत सारी चीज़ों में, लेकिन आज के इस वीडियो में मैंने दस परसेंट रखा है। दस परसेंट के हिसाब से आपके एक साल का जो इंटरेस्ट आएगा वो कितना आएगा दोस्तों, आपका आएगा सत्रह हज़ार रुपये, सॉरी सोलह हज़ार रुपये। ध्यान रखिए सोलह हज़ार आपके एक साल का इंटरेस्ट है। मान लीजिए अब बाइक को आप एक साल के लिए ही फाइनेंस कराना चाहते हैं तो एक साल के लिए आपको सबसे पहले एक साल एक लाख साठ हज़ार आपका टोटल अमाउंट है, उसमें आप साठ हज़ार को प्लस कर दीजिए, आपका टोटल जो अमाउंट होगा वो कितना होगा दोस्तों, लगभग एक लाख छिहत्तर हज़ार रुपये। अब एक लाख छिहत्तर हज़ार रुपये होगा, आप ट्वेल्व यानी कि बारह से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं, तो आपकी जो मंथली ई एम आई बनेगी वो बनेगी लगभग चौदह हज़ार छः सौ छियासठ रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी कब तक, एक सालों तक। मान लीजिए दोस्तों बाइक को दो साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं तो दो साल के लिए आपको सबसे पहले दो साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। आपके जो एक साल का इंटरेस्ट है वो है दोस्तों लगभग सोलह हज़ार रुपये, सोलह हज़ार इंटू टू करेंगे तो आप तो कितना हो जाएगा, बत्तीस हज़ार रुपये। ध्यान रखिए बत्तीस हज़ार रुपये जो आपके दो साल का इंटरेस्ट है। अब एक लाख साठ हज़ार आपका टोटल अमाउंट है, उसमें आप बत्तीस हज़ार को प्लस कर दीजिए, आपकी मंथली सॉरी टोटल अमाउंट हो जाएगा one lakh ninety two thousand, one lakh ninety two thousand. अब one lakh ninety two thousand को आप डिवाइड करेंगे किससे, ट्वेंटी फोर से, क्योंकि दो साल में चौबीस महीने होते हैं। तो आपकी जो मंथली ई एम आई बनेगी वो कितनी बनेगी, लगभग आप साढ़े आठ हज़ार, सॉरी आठ हज़ार रुपये के आसपास की। मान लीजिए बाइक को तीन साल के लिए फाइनेंस कराना चाहते हैं, हालांकि दोस्तों मैं हमेशा सजेशन देता हूँ don't go for three years, क्योंकि तीन साल में आपको ब्याज बहुत ज़्यादा भरना पड़ जाता है, लेकिन फिर भी आप नहीं मानेंगे तो वो आपकी मर्जी है, क्योंकि भाई मुझे ऐसा लगता है कि तीन साल के लिए फाइनेंस कराना सही बात नहीं है। फिर भी अगर आप करना चाहते हैं तो आपको बता देता हूँ, सबसे पहले तीन साल का इंटरेस्ट निकाल लेंगे। एक साल का आपका जो इंटरेस्ट है वो है दोस्तों लगभग सोलह हज़ार रुपये, सोलह हज़ार इंटू थ्री करेंगे तो फोर्टी एट थाउजेंड, अड़तालीस हज़ार रुपये जो है दोस्तों आपका तीन साल का इंटरेस्ट आएगा। अब दोस्तों आप इसको इसमें प्लस कर दीजिए एक लाख साठ हज़ार में, टोटल अमाउंट हो जाएगा आपका two lakh eight thousand rupees, दो लाख आठ हज़ार रुपये। अब दो लाख आठ हज़ार को दोस्तों आप डिवाइड कर दीजिए किससे, थर्टी सिक्स के, क्योंकि तीन साल में छत्तीस महीने होते हैं। तो आपकी जो मंथली ई एम आई बनेगी वो बनेगी लगभग पाँच हज़ार सात सौ सतहत्तर रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी कब तक, तीन सालों तक। सो I hope दोस्तों ये था एक छोटी सी वीडियो MT-15 का complete down payment and finance video. उम्मीद करते हैं दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी, और बाइक कैसी लगती है आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।